हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जिन भी स्टूडेंट ने जो है एमए से इंग्लिश प्रोग्राम लिया हुआ है तो उनके लिए जो है मैं उनका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लेके आ रखा हूँ 2023 का। तो सबसे पहले आप लोगों को जो है जो आपका सब्जेक्ट का कोड है वो शो हो रहा होगा M A E L two zero five. उसके बाद आप लोगों को जो सब्जेक्ट का नाम है वो शो हो रहा होगा। उसके बाद जो है आप लोगों का ये क्वेश्चन पेपर जो है सेकेंड ईयर का है 2023 का जून का, ठीक है, जो अभी एग्ज़ाम हुए हैं उन स्टूडेंट्स का। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो क्वेश्चन पेपर है इसमें देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन जो है आपके सब्जेक्ट में पूछे गए थे। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि ये जो क्वेश्चन पेपर है इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया था और जो टोटल मार्क्स थे आपके वो जो है सेवेंटी मार्क्स का ही क्वेश्चन पेपर था और यहाँ पे आप लोगों को दो घंटे का टाइम दिया जा रहा था। और दोस्तों यहाँ पे जो ये क्वेश्चंस हैं इनको आप लोगों को जो है ध्यानपूर्वक इनके आंसर देख लेने हैं, क्योंकि अभी जो आप लोगों का एग्ज़ाम्स होगा उसमें जो है इन्हीं क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चन रिपीट होंगे। तो यानी जो सेक्शन जो है ए है इसमें पाँच क्वेश्चन है, जिसमें से आप लोगों को दो क्वेश्चन का आंसर करना था और एक क्वेश्चन जो था वो नाइनटीन मार्क्स का था। तो यहाँ से चांसेस है कि इन पाँच क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में ज़रूर रिपीट होगा। अगर एक क्वेश्चन वहाँ पे रिपीट होता है तो पाँच ना सॉरी आपके जो है नाइनटीन मार्क्स यहाँ से कंफर्म हो जाएंगे। तो इसीलिए आप जो है ये जो पांच क्वेश्चन आपको दिखाए गए हैं अभी इनके आंसर एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि मैंने आप लोगों के लिए एक WhatsApp Group भी बनाया हुआ है। अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, तो आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो है सेक्शन ए के बाद सेक्शन बी है, तो बी में जो है आप लोगों से आठ क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम्स में। आठ में से आप लोगों को सिर्फ चार क्वेश्चन का ही आंसर करना था और यहाँ पे जो एक क्वेश्चन था आप लोगों का वो था यहाँ पे एट मार्क्स का। तो यानी जो बी है आपका सेक्शन वो है आपका थर्टी टू मार्क्स का। और यहाँ पे दोस्तों जो आपको टोटल थर्टीन क्वेश्चन वो कराए गए हैं, तो कोशिश कीजिएगा एक बार इनके जो आंसर है वो आप लोग देख लें, क्योंकि इन्हीं क्वेश्चंस में से आपका जो अभी एग्ज़ाम होगा इन्हीं में से आपके क्वेश्चन रिपीट होंगे और चांसेस हैं कि तीन या चार क्वेश्चन यहाँ से रिपीट होंगे। अगर तीन भी रिपीट होते तो ईजिली आप लोग जो है थर्टी प्लस या फोर्टी प्लस क्रॉस कर सकते हैं अपने एग्ज़ाम्स में। और दोस्तों आप लोगों को अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.